तो दोस्तों आज 26 जनवरी 2023 बात करेंगे इस वीडियो पे कुछ इंपॉर्टेंट शेयर्स के ऊपर जिसका हाल ही में क्वार्टर थ्री का रिजल्ट आउट हुआ। इनमें कुछ कुछ कंपनी का शेयर ऐसा भी है जिसका रिजल्ट काफ़ी खराब आने के कारण कल गिरावट होने का चांस है, यानी भारी भरकम क्रैश होने का चांस है। कुछ कुछ कंपनी का रिजल्ट काफ़ी अच्छा होने के कारण कल ऊपर की तरफ मूव होने का भी चांस है। अब एक एक करके चलिए देख लेते हैं कि कौन सा कंपनी कैसा रिजल्ट प्रेजेंट किया क्वार्टर थ्री में। तो सबसे पहला जो इंपॉर्टेंट शेयर्स है इसके ऊपर कल आपका नज़र होना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, वह Dixon technology India limited. Last day हमने देखा था मार्केट बंद हो जाने के बाद Dixon टेक्नोलॉजी का क्वार्टर थ्री का रिजल्ट आउट हुआ। बात यह है, एक तो इसके रिजल्ट बहुत ख़राब आया, उसके ऊपर हम चलेंगे, बट साथ ही साथ दूसरा जो सबसे ज़्यादा हेडेक है वह जो मार्केट का एस्टिमेट था उसको भी दोस्तों बीट नहीं कर पाया, बल्कि उससे काफ़ी नीचे कंपनी अपना नेट प्रॉफिट प्रेजेंट किया। जैसे कि आप देख सकते हो ऑलमोस्ट चौंतीस चौंतीस परसेंट डाउन आया, जो मार्केट का एस्टिमेट था उससे लगभग चौंतीस परसेंट डाउन आया। अगर एक दो परसेंट भी डाउन हो गया ना, उसका भी इंपैक्ट आपको नेक्स्ट डे बाजार में देखने को मिलता है। यहाँ पे तो सीधा सीधा चौंतीस परसेंट की डाउन हमें देखने को मिला। सिर्फ यही नहीं, मैं आपको एक बार दिखा के रखना चाहता हूँ कि कंपनी अलग अलग सेगमेंट वाइज काफ़ी ख़राब परफॉर्म किया। जैसे कि देख लीजिए, लास्ट ईयर दिसंबर 21 की बात करें, कंपनी टोटल रेवेन्यू के मामले में जहाँ पे टोटल रेवेन्यू आया था तीन हज़ार तिहत्तर करोड़, इस बार ड्रॉप होकर सिर्फ और सिर्फ चौबीस सौ करोड़ पे पहुंच चुका है। सिर्फ यही नहीं बल्कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे भी अड़तीस सौ करोड़ से सीधा सीधा गिर के चौबीस सौ करोड़ में पहुंच चुका है। यानी सीधी सी बात है कि टोटल इनकम के अंदर भारी भरकम गिरावट हुआ। अगर हम बात करें मार्जिन, तो देखिए मार्जिन के अंदर इंप्रूवमेंट देखने को मिला, ये पॉजिटिव पार्ट है। तीन परसेंट से बढ़ के पाँच परसेंट हुआ और चार परसेंट से बढ़ के पाँच परसेंट हुआ। अब क्योंकि कंपनी की जो टोटल इनकम था, रेवेन्यू था, उसके अंदर इतना भारी भरकम गिरावट हुआ, जिस वजह से जो नेट प्रॉफिट है वो ईयर ऑन ईयर पे तो ग्रो किया, जहाँ पे लास्ट ईयर पे सिर्फ और सिर्फ छियालीस करोड़ का प्रॉफिट था, इस बार बावन करोड़ पे पहुंच चुका है। अनफॉर्चुनेटली क्वार्टरली जो प्रॉफिट था उसको बीट नहीं कर पाया। लास्ट क्वार्टर में सितंबर 22 में कंपनी का नेट प्रॉफिट आया था सतहत्तर करोड़ रुपए, जो कि ऑलमोस्ट चौंतीस परसेंट के आसपास हमें डाउन देखने को मिला, बावन करोड़ पे इस बार पहुंच चुका है। अब बात यह है कि लास्ट डे भी इसके ऊपर मैं चर्चा किया था, बहुत लोग ने पूछे पूछ रहा था कि सर शेयर के अंदर अभी गिरावट होगा, कहाँ तक गिरेगा। तो देखिए एक चीज़ आपको समझना चाहिए कि कंपनी का बिजनेस क्या है और क्यों ये गिरावट हुआ इस बार क्वार्टर थ्री में। समझ लीजिए कंपनी बेसिकली क्या बनाता है, कंज्यूमर ड्यूरेबल सेक्टर का कंपनी है जो इलेक्ट्रॉनिक गैजेट वगैरह बनाता है। बीच में हमने क्या देखा था क्वार्टर टू में, क्वार्टर थ्री में जो यूरोपियन कॉन्टिनेंट या बाहर का जो मार्केट है वहाँ पे डिमांड काफ़ी कम हो चुका था। इंडियन मार्केट में यानी डोमेस्टिक मार्केट में कंपनी का जो प्रोडक्ट था उसका डिमांड काफ़ी ठीक ठाक था, बट बाहर का जो मार्केट था, चाइना हो गया, यहाँ पे जो वेस्टर्न कंट्रीज़ हो गया, वहाँ पे डिमांड काफ़ी कम होने के कारण जो कंपनी का एक्सपोर्ट था वो काफ़ी कम हुआ, जिस वजह से हमने देखा आज की डेट पे सेल्स के अंदर काफ़ी ड्रॉप हुआ, जिस वजह से टोटल इनकम गिरा, बट रेवेन्यू के अंदर ड्रॉप होने के बावजूद भी मार्जिन क्योंकि थोड़ा बहुत इंक्रीज हुआ था, जिस वजह से नेट प्रॉफिट के अंदर कोई बहुत बड़ा चेंजेस मतलब ईयर ऑन ईयर पे देखने को नहीं मिला, बट क्वार्टरली देखने को मिला। अब बात करेंगे दोस्तों कहाँ तक गिर सकता है, तो देखिए लास्ट ईयर 2022 में भी हमने देखा था जब यहाँ पे मई जून के टाइम पे मार्केट गिरा था, उस टाइम पे देखिए शेयर कहीं ना कहीं इसी लेवल के आसपास पहुंच गया था, मतलब तैंतीस सौ, तैंतीस सौ पचास के आसपास यहाँ पे आया था।
अच्छा सपोर्ट मिला, उसके बाद शेयर फर्दर मूव किया, ऊपर की तरफ अप्रॉक्सीमेटली साढ़े चार हज़ार तक शेयर पहुंच गया। लास्ट एक महीने या छः महीने की बात करें तो आप देख सकते हो शेयर जब साढ़े चार हज़ार पे पहुंचा था नवंबर की महीने पे, उसके बाद से देखिए लगातार दो ढाई महीने शेयर के अंदर गिरावट देखने को मिला। आज के डेट पे फिर से अपना पुराना जो सपोर्ट जोन वहाँ पे पहुंच चुका है। तो सबसे पहले देखिए आई थिंक कि कल थोड़ा सा मुश्किल होगा तैंतीस सौ के ऊपर शेयर को सस्टेन कर पाना, क्योंकि हर एक सेगमेंट पे अगर हम बात करें ज़्यादातर सेगमेंट पे कंपनी जो खराब परफॉर्म किया, तो अगर तैंतीस सौ का लेवल ब्रेक हो जाता है तो उस केस में सीधा सीधा बत्तीस सौ या तो बत्तीस सौ पचास के आसपास शेयर गिर सकता है। बट हाँ, कोई भी सिचुएशन में दोस्तों मैं आपको रिकमेंड करूंगा गलती से एक भी शेयर सेल मत करना। अगर आपके पास डिक्सन टेक्नोलॉजी का कंपनी मतलब शेयर है, आराम से लॉन्ग टर्म के लिए जा सकते हो। कंपनी अच्छी कंपनी है। ये जो सारे एक्सटर्नल इश्यूज़ की वजह से आपको ये सारे मतलब जो चेंजेस वगैरह या ड्रॉप देखने को मिला रेवेन्यू के अंदर, नेट प्रॉफिट के अंदर, वो बहुत जल्दी दोस्तों रिकवर हो जाएगा जैसे ही फिर से यहाँ पे डिमांड शुरू हो जाएगा बाहर, ठीक है। तो इमीडिएटली इन्वेस्ट करने का भी मैं आपको रिकमेंड नहीं दूंगा, बट हाँ सेल करने का भी रिकमेंड मैं नहीं दूंगा। नेक्स्ट दोस्तों हम बात करेंगे एक छोटा सा कंपनी जो कि लास्ट ईयर मार्केट के ऊपर लिस्ट हुआ था, emudra। इसके ऊपर मैं कवर भी किया था आईपीओ के टाइम पे। तो इसका भी लास्ट डे हमने देखा था, क्वार्टरली रिजल्ट आउट हुआ था और रिजल्ट चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ कि कैसा हुआ है कंपनी का। सबसे पहले देख लीजिए यहाँ पे कंपनी का, देखिए छोटा कंपनी है जिस वजह से जो टोटल इनकम वगैरह या नेट प्रॉफिट वहाँ पे भी आपको कोई बहुत बड़ा नंबर देखने को नहीं मिलेगा। लास्ट ईयर 45 करोड़ का टोटल इनकम हुआ था, इस बार बढ़ के इकसठ करोड़ पे पहुंच चुका है। Even quarter on quarter basis पे भी काफ़ी अच्छे जंप देखने को मिला। अगर हम बात करें मार्जिन, तो देखिए मार्जिन के अंदर ड्रॉप हुआ फोर्टी परसेंट से गिर के पैंतीस परसेंट और क्वार्टरली बात करें सैंतीस परसेंट से गिर के पैंतीस परसेंट। नेट प्रॉफिट की बात करें तो देखिए क्योंकि कंपनी का टोटल इनकम जो कि ईयर ऑन ईयर पे काफ़ी अच्छा आया था, जिस वजह से मार्जिन ड्रॉप होने के कारण भी दस करोड़ से बढ़ के पंद्रह करोड़ पे पहुंच गया। मतलब ईयरली अगर हम बात करें फिफ्टी परसेंट की ग्रोथ देखने को मिला। अनफॉर्चुनेटली मार्जिन के अंदर आ, मतलब गिरावट हुआ। साथ साथ क्वार्टरली अगर हम बात करें टोटल इनकम में कोई खास हमें जंप देखने को नहीं मिला, थोड़ा बहुत जंप था, जिस वजह से सोलह करोड़ से ड्रॉप होकर पंद्रह करोड़ पे पहुंच चुका है। आई थिंक यहाँ पे आपको थोड़ा बहुत हल्का फुल्का करेक्शन होने का चांस है, हल्का फुल्का करेक्शन मतलब कोई बहुत बड़ा डीप करेक्शन नहीं, बट हल्का फुल्का गिरावट या करेक्शन होने का चांस है emudra की शेयर के अंदर। कंपनी अच्छी कंपनी, इतना मैं आपको बोल सकता हूँ। नेक्स्ट शेयर है दोस्तों टाटा एलेक्सी। तो भैया टाटा एलेक्सी इस बार सबको चौंका के रख दिया। लास्ट क्वार्टर मतलब क्वार्टर टू में भी हमने देखा था कि कंपनी अच्छा परफॉर्म किया और लास्ट डे कंपनी का क्वार्टर थ्री का रिजल्ट आउट हुआ मार्केट क्लोज हो जाने के बाद, और उसका इंपैक्ट आपको देखने को मिलेगा कल जब बाजार फिर से ओपन होगा। तो देख लीजिए कितना शानदार कंपनी यहाँ पे रिजल्ट प्रेजेंट किया। दिसंबर 21 लास्ट ईयर पे कंपनी का टोटल यहाँ पे रेवेन्यू आया था 635 करोड़, जो कि इस बार बढ़ के सीधा सीधा 818 करोड़ पे पहुंच चुका है। इवन क्वार्टरली अगर हम बात करें सात सौ तिरसठ करोड़ से भी बढ़ के आठ सौ अठारह करोड़ पे पहुंच चुका है। ना केवल यहाँ पे बल्कि यहाँ पे आप देख सकते हो जो कि मार्जिन है वो ईयर ऑन ईयर पे थोड़ा बहुत डाउन हुआ है, तैंतीस परसेंट से लेकर तीस परसेंट पे पहुंच चुका है। बट क्वार्टरली अगर हम बात करें तो यहाँ पे काफ़ी एक इंपॉर्टेंट लेवल मतलब थर्टी परसेंट के आसपास अपने आप को मैनेज किया, मतलब उससे नीचे नहीं आया, अच्छी बात है। नेक्स्ट अगर हम बात करें, क्योंकि देखिए ईयरली थोड़ा बहुत हमें मार्जिन ड्रॉप हुआ, बट रेवेन्यू के अंदर काफ़ी अच्छा जंप था, जिस वजह से लास्ट ईयर जहाँ पे कंपनी का टोटल नेट प्रॉफिट आया था एक सौ इक्यावन करोड़, वहाँ से दोस्तों बढ़ के हो चुका है एक सौ पचानवे करोड़। अब क्योंकि क्वार्टरली हमने देखा मार्जिन सेम था, उसके साथ साथ जो रेवेन्यू के अंदर काफ़ी अच्छा जंप था, जिस वजह से नेट प्रॉफिट भी ऑलमोस्ट एक सौ से बढ़ के एक सौ पचानबे करोड़ पे पहुंच चुका है। यानी ओवरऑल अगर हम बात करें दोस्तों कंपनी का रिजल्ट काफ़ी अच्छा आया इस बार टाटा एलेक्सी का। अब देखना ही है कि कल कैसा मूवमेंट होगा। आई थिंक थोड़ा बहुत पॉजिटिव जाने का ही चांस सबसे ज़्यादा है। बात करेंगे दोस्तों next and last update, but उसके पहले अगर आपको वीडियो अभी तक अच्छा लगा, इन्फॉर्मेटिव लगा, प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक करके जरूर एनकरेज करना। तो लास्ट इंपॉर्टेंट अपडेट है इंद्रप्रस्थ गैस लिमिटेड यानी शॉर्ट में आईजीएल। लास्ट डे हमने देखा था आईजीएल का भी रिजल्ट आउट हुआ था, मार्केट गिरावट होने के कारण शेयर के अंदर भी काफ़ी गिरावट हुआ, ढाई परसेंट लास्ट डे नीचे आके क्लोजिंग दिया। तो आईजीएल की रिजल्ट भी दोस्तों काफ़ी डिसअपॉइंट किया अपने शेयर होल्डर को, मतलब जो परफॉर्मेंस में काफ़ी गिरावट हमें देखने को मिला। जैसे कि देख लीजिए कुछ इंपॉर्टेंट सेगमेंट पे, सबसे पहले रेवेन्यू के मामले में कुछ खास हमें यहाँ पे गिरावट देखने को नहीं मिला। लास्ट ईयर पे आया था 2215 करोड़ का रेवेन्यू, इस बार बढ़ चुका है ऑलमोस्ट 3711 करोड़ पे पहुंच चुका है, जो कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे भी काफ़ी अच्छा जंप देखने को मिला। अच्छी बात है। अनफॉर्चुनेटली मार्जिन के अंदर इतना भारी भरकम गिरावट हुआ, उसका इंपैक्ट हमें देखने को मिला नेट प्रॉफिट के अंदर। देखिए लास्ट ईयर कितना मार्जिन था, 21%, कहाँ 21%, और इस बार ड्रॉप कहाँ पे हुआ देखिए 17%, 18% नहीं, सीधा 12% पे पहुंच चुका है। मतलब कहाँ 21%, कहाँ 12%, इतना गैप हमें देखने को मिला। इवन क्वार्टरली अगर हम बात करें 15% से भी ड्रॉप होकर 12% पे पहुंच चुका है, जिस वजह से जो आईजीएल का नेट प्रॉफिट है उसमें भारी भरकम गिरावट देखने को मिला। ईयरली अगर हम बात करें 309 करोड़ से ड्रॉप होकर 278 करोड़ पे पहुंच चुका है, और क्वार्टरली अगर हम बात करें ऑलमोस्ट 34% के आसपास गिरावट देखने को मिला, 416 करोड़ से गिर के 278 करोड़ पे पहुंच चुका है। और मज़े की बात यह है कि बोला भैया हम खराब रिजल्ट जरूर किया, बट हम आपको खुश भी कर देंगे। कैसे खुश कर देंगे? हम डिविडेंड दे दिया। डिविडेंड कितना परसेंट का? डेढ़ सौ परसेंट का डिविडेंड दे दिया। अच्छा, जिनको नहीं मालूम डेढ़ सौ परसेंट डिविडेंड मतलब कंपनी फेस वैल्यू के ऊपर डेढ़ सौ परसेंट का डिविडेंड डिक्लेयर किया। जैसे कि ये दो रुपये फेस वैल्यू वाला शेयर है, डिविडेंड दिया है तीन रुपये का, मतलब अपने फेस वैल्यू के ऊपर टोटल डेढ़ सौ परसेंट का डिविडेंड कंपनी यहाँ पे अनाउंसमेंट किया, जिसका यहाँ पे जो रिकॉर्ड डेट वगैरह है वो भी कंपनी यहाँ पे मेंशन कर दिया। जैसे कि आप देख सकते हो कि डिविडेंड आपके पास यहाँ पे आना शुरू हो जाएगा सेवन फरवरी से, मतलब ट्यूसडे के बाद से। ऑब्वियसली अच्छी बात है, आपके पास अगर शेयर ऑब्वियसली आप यहाँ पे एलिजिबल शेयर होल्डर बन जाएंगे डिविडेंड पाने के लिए। अब देखना ही है कि कल क्या डिविडेंड इसको बचा पाएगा गिरावट के हाथ से या नहीं पाएगा, क्योंकि शेयर के अंदर मतलब यहाँ पे कंपनी का जो क्वार्टर थ्री का परफॉर्मेंस है उसमें काफ़ी ज़्यादा गिरावट देखने को मिला। तो दोस्तों ये कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स था। ये सारे देखिए अच्छी कंपनी जिस वजह से मैं आपको कवर कर रहा हूँ, और आपके पास अगर शेयर है इस सारी कंपनी का आराम से लॉन्ग टर्म के लिए जा सकते हो, कोई भी खराब कंपनी नहीं है। बेसिकली एक्सटर्नल इश्यूज़ की वजह से लगातार हमें गिरावट देखने को मिला, बट हाँ अभी इमीडिएटली फ्रेश पोजीशन बनाने की गलती भी मत करना। कल अगर हम बात करें कुछ बड़े कंपनी का रिजल्ट आउट होगा, जैसे कि बजाज फाइनेंस हो गया और भी दो चार कंपनी का रिजल्ट आउट होगा, उसके ऊपर अपडेट भी मैं आपको कल दे दूंगा। मैं रिक्वेस्ट करूंगा सबको चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर पास में बेल आइकन को क्लिक कर देना, ताकि हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक जल्दी से जल्द पहुंच जाए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।
तो दोस्तों अगर आपके पास ट्रेडिंग करने के लिए DEMAT Account नहीं है तो UPSTOX जैसे बड़े प्लेटफॉर्म में DEMAT Account ओपन कर सकते हैं, जहां पे आपका ब्रोकरेज फीस ना के बराबर लगता है। लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आपको सिंपली ये चार चीज़ों को तैयार रखना है, आपका आधार कार्ड, आपका पैन कार्ड, एक कैंसिल चेक एंड आपका सिग्नेचर, और आधे घंटे के अंदर आपका DEMAT Account बन जाएगा।